नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डौक्टर मीलम शर्मा इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि SPDS DP टैबलेट का उपयोग किन कंडीशन्स में किया जाता है SPDS DP टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और Espidase DP Tablet की वज़े से क्या side effects हो सकते हैं और यहां भी discuss करेंगे कि Espidase DP Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए Espidase DP एक brand name है Espidase DP Tablet के अंदर तीन दवाओं का combination होता है Espidase DP Tablet के अंदर salt composition diclofenic 50 mg, paracetamol 325 mg और sereseo peptidase 10 mg होता है Espidase DP Tablet का उप्योग गुखार होने पर, शरीर में दर्ध होने पर और सूजन को कम करने के लिए Espidase DP Tablet का उप्योग किया जाता है यदि आपके शरीर पर कोई चोट लगने की वज़े से सूजन आ गई है तो Espidase DP Tablet दर्ध के साथ सूजन को भी कम करती है एस्पिडेज DP टैबलेट का उप्योग शरीर की मासपेशियों में दर्थ होने पर, शरीर की हड़ियों वर शरीर के जोडों में दर्थ होने पर, सिरदर्थ होने पर, दातों में दर्थ होने पर, कमर में दर्थ होने पर, कान में दर्थ होने पर, बुखार होने पर और गले मे दर्थ होने पर आदी conditions में Speedase DP tablet का उप्योग किया जाता है इसके अलावा महिलाओं में मासिक धर्म के दोरान भी दर्थ से राहत पाने के लिए Speedase DP tablet का उप्योग किया जाता है Rometroid Arthritis और Osteo Arthritis होने पर भी जोडों में दर्द और सूजन को कम करने के लिए भी SPDES DP टैबलेट का उप्योग किया जाता है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वर चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में SPDES DP टैबलेट की वज़े से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में SPDES DP टैबलेट की वज़े से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं जैसे बदहजमी होना, पेट में दर्ध होना, पेट में जलन होना, कब्ज होना, उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, त्वचा पर खुजली होना, त्वचा पर रैशेस होना, भूप कम होना, दस्त होना और लिवर इंजाइम बन सकते हैं. ज्यादा लंबे समय तक या ज्यादा डोज में Aspidase DP टैबलेट को लेने से किड्नी वर लिवर डैमेज हो सकती है और शरील में खून की कमी हो सकती है इसके अलावा लंबे समय तक यानी लगातार कई महीनों या कई सालों तक Aspidase DP टैबलेट का सेवन करने की वज़े से पेट में ब्लीडिंग होने का, दिल का दौरा पढ़ने का और लकवा लगने का भी जोखिम अधिक हो जाता है अब हम दिसकस करेंगे की Aspidase DP टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है Aspidase DP टैबलेट को खाना खाने के बाद लेना रेक्मेंडेड होता है आम तौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डौक्तर Aspidase DP टैबलेट को दिन में 2 से लेकर 3 बार लेने की सलाह देते हैं कुछ व्यक्तियों को डौक्तर केवल दर्द होने पर ही Aspidase DP टैबलेट को लेने की सलाह देते हैं Aspidase DP टैबलेट की दोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है इसलिए आपको Aspidase DP टैबलेट को आपके डौक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए अब हम दिसकस करेंगे कि Aspidase DP टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए पेट में अलसर होने पर, पेट या आंतों में ब्लीडिंग की समस्या होने पर, किड्मी, लिवर या दिल से संबंधित कोई गंभीर बीमारी होने पर Aspidase DP टैबलेट को लेना recommended नहीं होता है इसलिए इन कंडीशन्स में डॉक्तर की सला के बिना Aspidase DP टैबलेट को नहीं लेना चाहिए Aspidase DP टैबलेट के साथ शराब का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि Espidase DP Tablet के साथ शराप का सेवन करने की वज़े से पेट में ब्लीडिंग होने का जोखिम अधिक हो जाता है Espidase DP Tablet मा के गर्भ में पल रहे बच्चे को नुकसान पहुँचा सकती है इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं के लिए Espidase DP Tablet का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है और अगर आपका SPDES DP टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं.